मुझे श्री कृष्ण की भक्ति में खुशी मिलती है और संसार के जो सांसारिक जीवन है उसे देखकर मुझे रोना आता है। व्रत रखने से, तीर्थ करने से ये या जो है काशी में करवट लेने से कोई फायदा नहीं। जो शरीर है उस पर अहंकार मत करो, क्योंकि ये तो नश्वर है, एक ना एक दिन मिट्टी में मिल जाएगा। प्रणाम, मैं रिहाना एस, अति उत्तम Vidhyaashram की HINDI प्रवक्ता। मेरे फर्स्ट PUC के जितने भी विद्यार्थी हैं, फिर से मेरी कक्षा में आपका स्वागत है। मेरे प्रिय विद्यार्थियों, आज मैं आपको जो आपकी साहित्य वैभव, इसके अंतर्गत जो आपके लिए मध्यकालीन कविताएं हैं, इसमें जो तीसरी कविता है आपके लिए MEERABAYI KE PADH, आज इसी के बारे में मैं आज आपको जानकारी दूंगी। पहले हम मीराबाई के बारे में संक्षिप्त में जानेंगे। मीराबाई, इनका जो जन्म है वो 1498 में, यानी 1498 को जो है राजस्थान में मेड़ता के पास कुड़की चौकटी, यहाँ पर इनका जन्म हुआ था। और इनके पिता जो है वो जोधपुर के महाराज राव रतन सिंह थे। और मीराबाई का जो विवाह है वो क्या है, उदयपुर के राजकुमार भोजराज से हुआ था। और इनका विवाह कुछ ही समय तक था, यानी विवाह के कुछ ही सालों में क्या है, इनके पति का देहांत हो गया था। फिर मीराबाई विधवा हो गई थी। मीराबाई बचपन से ही क्या है, श्री कृष्ण की आराधना और उसकी भक्ति में डूबी हुई थी। अब जब ये विधवा हो गई तो जो इसकी भक्ति है और भी ज्यादा हो गई। श्री कृष्ण को वो अपना प्रियतम और अपने पति के रूप में स्वीकार कर लेती है। यहाँ पर क्या है, यहाँ पर श्री कृष्ण की भक्ति में डूबते हुए मीराबाई को बहुत सारी जो है, बहुत सारी समस्याओं को झेलना पड़ा, बहुत सारे अत्याचारों को भी इसको सहना पड़ा। मीराबाई श्री कृष्ण के प्रेम में नाचते गाते हुए उसकी भक्ति में साधुओं के संग जो है बैठकर अपना जीवन बिताने लगी थी। श्री कृष्ण को अपना आराध्य देव अपने पति के रूप में स्वीकार कर चुकी थी। मीराबाई की जो मृत्यु है वो 1546 में यानी 1546 में हुई थी। और इनकी प्रमुख रचनाएं हैं गीता गोविंद की टीका और नरसी जी रो महेरो और राग गोविंद, सरोट संग्रह मीरा की पदावली आदि इनकी प्रमुख रचनाएं हैं। जो आपके लिए मीरा के पद हैं, इसमें क्या है, मीराबाई जी ने कृष्ण को अपना प्रियतम माना है। श्री कृष्ण को इन्होंने अपना प्रियतम माना है और जो है दर्द और भावों की अत्यंत तीव्रता मीराबाई के काव्य की विशेषता है। इनके काव्य की विशेषता दर्द की तीव्रता है। मीराबाई पर होने वाले अत्याचारों का भी इन्होंने यहाँ पर परिचय दिया है। और जो आपके लिए यहाँ पर जो पद है, इसमें मीराबाई ने अपनी भक्ति का जो माधुर्य भाव का परिचय भी यहाँ पर इन्होंने दिया है। जो आपके लिए पद है वो इस प्रकार है। मारारी गिरधर गोपाल दूसरा ना कोया, दूसरा ना कोवा साधा सकल लोक जोया। भाया छड़िया बंधा छड़िया सगा सोया, साधा संग बैठ बैठ लोक लाज खोया। भगत देखिया राजी होया, जगत देखिया रोया। असवा जल सींच सींच प्रेम वेल बोया। राणा विशारो प्याला भेजा पिया मगन होया। अब तो बात फैल पड़छा जगण सब खोया। मीरारी लगन लाग्या होना हो जो होया। यहाँ पर कोया का मतलब है कोई और जोया का मतलब है यहाँ पर देख लिया है। भाया का मतलब है भाई और साधा का यहाँ पर मतलब है साधु। रोया का अर्थ है यहाँ पर रोई। फिर मगन का अर्थ यहाँ पर है, मगन का अर्थ यहाँ पर प्रसन्न होना। तो इस पद में मीराबाई कहती है कि मेरा तो गिरधर गोपाल के सिवा दूसरा कोई नहीं है, जो कृष्ण है, इसके अलावा मेरा दूसरा कोई नहीं है। मेरे जीवन का एकमात्र आधार सिर्फ श्री कृष्ण है। यहाँ पर गिरधर गोपाल कहते श्री कृष्ण ही है, इसके इनके सिवा मेरा दूसरा कोई नहीं है। फिर वो आगे कहती है कि क्या है, श्री कृष्ण जो है मेरे जीवन का आधार है, इनके सिवा मेरा दूसरा कोई नहीं है।
फिर वो कहती है यहाँ पर, मैंने जो मेरे भाई को यहाँ पर छोड़ दिया, यानी इसका मतलब है जो संसार के रिश्ते नाते हैं, जो इसके सगे संबंधी हैं, वे श्री कृष्ण के लिए इसने सारे सगे संबंधियों को, सारे रिश्तों को इसने छोड़ दिया। आगे वो कह रही है कि मैं जो हूँ वो साधुओं के संग, जो कि साधु हैं उनके संग बैठ बैठ कर मैंने लोक की लज्जा तक खो दी है। श्री कृष्ण के प्रेम में क्या है, मीराबाई दीवानी हो गई थी। श्री कृष्ण के प्रेम में, उसकी भक्ति में डूबते हुए साधुओं के संग प्रवचनों में बैठकर उसने लोक की लज्जा को खो दी थी। तो इसका यहाँ पर वो जिक्र करती है। फिर आगे यहाँ पर कह रही है कि क्या है, यहाँ पर फिर से वो कहती है कि क्या है, मुझे श्री कृष्ण से, श्री कृष्ण की भक्ति में प्रसन्नता मिलती है, मुझे श्री कृष्ण की भक्ति में खुशी मिलती है और संसार के जो सांसारिक जीवन है उसे देखकर मुझे रोना आता है। यानी मुझे सांसारिक जो संसार का सांसारिक जो भी सांसारिकता है उसे देखकर मुझे रोना आता है। फिर वे आगे कहती है यहाँ पर, मैंने आंसू, जो आंसू जल से मैंने सींच सींच कर श्री कृष्ण की भक्ति को, जो श्री कृष्ण के भक्ति है उसको मैंने अपने हृदय में उसकी बेल को बोया है। और वे आगे कह रही है कि जो राणा है उन्होंने श्री कृष्ण के भक्ति में जो इस तरह से मैंने लोक लज्जा को छोड़ दिया था, इसीलिए मेरी सास भी मुझे कुलनाशिनी कहती थी और राणा ने मुझे विष का प्याला भेजा था और मैं बहुत प्रसन्नता होकर, मैंने बहुत खुशी से, बहुत प्रसन्नता से मैंने उस विष के प्याले को पी लिया था। और क्या है, बहुत खुशी से मैंने उसे ग्रहणी उसको मैंने पिया। और क्या है, श्री कृष्ण की भक्ति ही थी कि मीराबाई जो है, मीराबाई को उस विष का कोई असर नहीं हुआ। फिर आगे वो ये भी कहती है कि यहाँ पर कि अब तो श्री कृष्ण की भक्ति मेरे मन में समा गई है और वो श्री कृष्ण की भक्ति किसी भी प्रकार मेरे मन से क्या है, नहीं छूट सकती, नहीं निकल सकती, नहीं क्या है मेरे मन से उनकी भक्ति क्या है यहाँ पर मेरे मन से कभी भी किसी भी तरीके से मेरे मन से दूर नहीं हो सकती, नहीं छूट सकती। इस तरह से इस पद में क्या है, मीराबाई अपने ऊपर होने वाले अत्याचार और साथ ही साथ क्या है, कृष्ण की भक्ति किस तरह से इनके मन में समा गई है, इसके बारे में कहती है।
आगे का जो पद है वो इस प्रकार है। भज मन चरण कवल अविनाशी, जेताई दिशा धरनी गगन मा ते ताई उठी जासी, तीरथ बरता ज्ञान कथांता कहलाया करवत कासी, या देहारो गर्भ ना करना माटी मा मिल जासी, यो संसार चहररी बाजी सांच पड़िया उठ जासी, कहा भाया था भगवा पहराया घर ताज लाया सन्यासी, जोगी होया जगत ना जाना उलट जन्म रा फांसी, अरज करुसा अबला श्याम तुम्हारी दासी, मारा रे प्रभु गिरधर नागर कटिया महारी घांसी। तो मीराबाई इस पद में कह रही है, मीराबाई क्या है, श्री कृष्ण के चरण कमलों को स्मरण करते हुए कहती है कि जो धरती और आकाश के बीच जो सब कुछ वस्तुएं हैं, जो भी है, ये सब तो एक ना एक दिन नष्ट हो जाएगा। तो यहाँ पर वो फिर कहती है कि तीरथ बरता यानी तीरथ करने से, व्रत रखने से, और जो है व्रत रखने से, तीरथ करने से, ये या जो है काशी में करवट लेने से कोई फायदा नहीं, क्योंकि ये जो शरीर है वो क्या है, नश्वर है, एक ना एक दिन मिट्टी में मिल जाएगा। इस पर गर्व, इस पर अहंकार नहीं करना चाहिए। जो शरीर है उस पर अहंकार मत करो, क्योंकि ये तो नश्वर है, एक ना एक दिन मिट्टी में मिल जाएगा। तो ये तीर्थ करना या व्रत रखना या काशी में करवट लेना, ये सब क्या है, आडंबर है, दिखावा है और कुछ नहीं। और एक ना एक दिन ये शरीर को मिट्टी में मिल जाना है। फिर वो आगे कहती है कि ये संसार जो है वो चिड़िया का खेल है, जब सांझ हो जाती है उस वक्त ये समाप्त हो जाती है। चिड़िया, ये संसार जो है चिड़िया का खेल है, जब संध्या हो जाती है यानी संध्या जब हो जाती है उस वक्त क्या है, ये खेल जो है समाप्त हो जाएगा। फिर आगे वो कहती है कि यहाँ पर घर त्याग करके संन्यास लेना या तो जो भगवा जो रंग के वस्त्र धारण करना, ये सब कोई, इस सब का कोई फायदा नहीं, ये सब बेकार है। क्योंकि क्या है, वो बताती है कि जोगी होकर जब जन्म, जन्म और मरण की, मरण यानी जन्म से लेकर मरण तक उसे मुक्ति ना मिली है, तो ये दिखावा किस बात का।
और जन्म मरण के जो चक्र को ना जाना, ना ही उसे मुक्ति मिली, तो ये दिखावा किस काम का। फिर वो बताती है, ये यहाँ पर वो कहती है कि मीराबाई श्री कृष्ण क्या है, गिरधर गोपाल, मैं तुमसे हाथ जोड़कर विनती करती हूँ कि जो सांसारिक जो जीवन है इससे मुझे मुक्ति दिला दो। यानी यहाँ पर वो हाथ जोड़कर फिर से गिरधर गोपाल से विनती करती है और कहती है कि इस क्या है सांसारिक जो जीवन है इससे मुझे मुक्ति दिला दो। मीराबाई कहती है कि मैं तुम्हारी दासी हूँ, गिरधर गोपाल श्री कृष्ण, मैं तुम्हारी दासी हूँ, मेरे ये जो सांसारिक बंधन है ये सब क्या है नष्ट कर दो और मुझे मुक्ति दिला दो। इस तरह से इस पद में क्या है मीराबाई अपनी क्या है सांसारिक बंधनों को नष्ट करने के लिए और जो तीर्थ यात्रा, जो भी व्रत करते हैं, जो भी भगवा वस्त्र पहनकर, जो भी घर का त्याग करके संन्यास लेते हैं, अगर उनको मुक्ति ना मिले तो ये सब क्या है बेकार है, ये सब क्या है, क्या है बेफायदा है, बे, बेलाभ है। इसीलिए क्या है यहाँ पर दिखावा और आडंबर नहीं, बल्कि ये तो चंद दिनों का चिड़िया का खेल है, ये संसार संध्या होते ही समाप्त हो जाएगी। ये सारी बातें इसमें वो कहती है। तो आपके लिए MEERABAYI KE PADH जो है ये इतने ही है। अगली कक्षा में किसी और पाठ पर चर्चा करेंगे। धन्यवाद।